ये गाड़ी है bajaj platina 110 सीसी। ये पहली ऐसी गाड़ी है जो 110 सीसी होने के बाद भी इसमें एबीएस आता है और ये एक लाख रुपए के अंदर आती है। इस video में इस गाड़ी की मैं पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के फ्रंट लुक की। ब्लैक विंडशील्ड मिल जाता है, डीआरएल्स मिल जाता है, हेलोजन बल्ब में हेडलाइट मिल जाती है, हेलोजन बल्ब में ही इंडिकेटर मिल जाते हैं। यहाँ पर आप नंबर प्लेट लगा सकते हैं। इस तरह की दो चाबी मिल जाती है। बात करें मीटर कंसोल की तो एनालॉग मीटर मिल जाता है, डिजिटल मीटर मिल जाता है, काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, लेकिन बैटरी से कनेक्शन नहीं है तो अभी दिखा नहीं सकता हूँ मैं। बात करें हैंडल बार की तो लेफ्ट साइड हैंडल बार में पास का स्विच मिल जाता है, हाई बीम लो बीम का स्विच मिल जाता है, इंडिकेटर का स्विच मिल जाता है, सबसे नीचे हॉर्न का स्विच मिल जाता है। राइट साइड हैंडल बार में हैजार्ड लाइट का बटन और पावर स्टार्ट का बटन देखने को मिल जाएगा। फ्यूल टैंक के साइड में platina का बड़ा सा स्टिकर देखने को मिल जाएगा, ग्राफिक्स भी देखने को मिल जाते हैं। बात करें दूसरे बदलाव की तो ई ट्वेंटी फ्यूल सपोर्ट करता है, अब पहले नहीं करता था। साढ़े दस लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है, सेवेंटी प्लस की mileage मिल जाती है। एक बार टैंक फुल कराने के बाद सात सौ किलोमीटर से ज़्यादा चल सकती है ये गाड़ी। सिंगल सीट मिल जाती है इस गाड़ी में। इसकी कुशनिंग काफ़ी बेहतर है, दो तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं। पिलियन की सेफ्टी के लिए ग्रैब रेल दिया गया है। फ्रंट की तरफ आते हैं तो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है, बॉडी कलर में मड गार्ड मिल जाता है, ग्राफिक्स भी देखने को मिल जाते हैं, ब्रेक्स कैलिपर मिल जाते हैं, 240 एम एम का फ्रंट में डिस्क मिल जाएगा, रिफ्लेक्टर मिल जाता है, सिंगल चैनल एबीएस के साथ आती है तो एबीएस की रिंग मिल जाएगी। अस्सी बाईस सौ सत्रह इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएगा, ब्लैक कलर में अलॉयज मिल जाते हैं। थोड़ा सा पीछे आते हैं तो यहाँ पर सिंगल हॉर्न यूज़ किया गया है इस गाड़ी में, लेग गार्ड भी मिल जाएगा, रियर ब्रेक पैडल मिल जाता है, फ्रंट का फुट रेस्ट मिल जाता है, पावर स्टार्ट के साथ साथ किक का भी ऑप्शन दिया गया है। बात करें इंजन की तो 115 सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled engine मिल जाता है। इसकी पावर की बात की जाए तो 8.60 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और 9.80 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है ये इंजन। थोड़ा सा और पीछे आते हैं तो यहाँ पर पैसेंजर फुट रेस्ट मिल जाता है, नीचे बड़ा सा एग्जॉस्ट पाइप देखने को मिल जाएगा और फ्यूल टैंक के दूसरी साइड में आपको platina का स्टिकर देखने को मिल जाएगा, सेम सेम ग्राफिक्स मिल जाते हैं। यहाँ पर 110 ABS anti lock braking system का फीचर देखने को मिल जाएगा, हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। बात करें रियर टायर साइज की तो अस्सी बाईस सौ सत्रह इंच का सेम सेम ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएगा, रियर में डिस्क नहीं दिया गया है। बात करें टेल लाइट की तो टेल लाइट में हैलोजन बल्ब मिल जाता है, इंडिकेटर में भी हैलोजन बल्ब मिलता है, नंबर प्लेट यहाँ पर लगा सकते हैं। दूसरी तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको सारी गार्ड देखने को मिल जाता है, एक पैसेंजर फुट रेस्ट यहाँ पर मिल जाएगा, हाइड्रोलिक सस्पेंशन मिल जाता है और दूसरा पैसेंजर फुट रेस्ट यहाँ पर मिल जाता है। चैन कवर दिया गया है इस गाड़ी में। दो स्टैंड मिल जाते हैं, डबल स्टैंड यहाँ पर है, सिंगल स्टैंड यहाँ पर है। सिंगल स्टैंड में आपका स्टैंड कट ऑफ फीचर दिया गया है, जब तक स्टैंड लगा रहेगा आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। थोड़ा सा और आगे आता है तो फ्रंट का फुट रेस्ट मिल जाता है। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ आती है ये गाड़ी। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है पूरा।
सबसे लास्ट में बात करें इस गाड़ी के प्राइस की तो इस गाड़ी का एक्स SHOWROOM Price उन्यासी हज़ार आठ सौ रुपये पड़ जाएगा, छियानवे हज़ार तीन सौ रुपये ऑन रोड पड़ जाएगी ये गाड़ी। ये पहली ऐसी गाड़ी है जो 110 सीसी होने के बाद भी इस गाड़ी में सिंगल चैनल एबीएस आता है। स्टैंड कट ऑफ का फीचर भी देखने को मिल जाता है। मीटर कंसोल में आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, Bajaj Platina आपको पसंद आई होगी। अगर थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।